अतिथि शिक्षक के फर्जी प्रमाण पत्र के सहारे सरकारी नौकरी हासिल करने वाले तीनों प्राथमिक शिक्षक एक महीने ही नौकरी कर सके। इनकी अगस्त महीने में ही नियुक्ति हुई थी। इस बीच एक शिकायत की जांच कलेक्टर ने कराई तो पूरा मामला खुल गया। इनमें से दो शिक्षक श्योपुर और एक पन्ना जिले में शिक्षक की सरकारी नौकरी कर रहा है। कलेक्टर संजय कुमार ने तीनों अतिथियों की नियुक्ति निरस्त करने के निर्देश दिए हैं। साथ ही फर्जी अतिथि प्रमाण पत्र बनाने के लिए जिम्मेदार पाए गए बीओ श्योपुर तथा तीन प्राचार्यों की विभागीय जांच संस्थित की है। डिप्टी कलेक्टर बीएस श्रीवास्तव को जांच अधिकारी बनाया गया है। बताया गया है कि कलेक्टर संजय कुमार को शिकायत मिली अतिथि शिक्षकों के फर्जी अनुभव प्रमाण पत्र बनाए रहे हैं। तीन ऐसे नाम भी गए जिनके फर्जी बताए अनुभव प्रमाण पत्र बनाए गए। शिकायत की जांच में अतिथियों के प्रमाण पत्र फर्जी बनाए जाना पाया गया। इसके बाद कलेक्टर संजय कुमार ने शासकीय प्राथमिक विद्यालय अरोद में पदस्थ प्राथमिक शिक्षक मोहन सिंह रावत पुत्र श्रीपाल सिंह रावत निवासी सुनवाई विकासखंड विजयपुर तथा शासकीय प्राथमिक विद्यालय नितनवास में पदस्थ प्राथमिक शिक्षक धीरज राठौर पुत्र ओम प्रकाश राठौर निवासी घूघस तहसील वीरपुर विकासखंड विजयपुर की नियुक्ति निरस्त कर दी गई है। इसी प्रकार शासकीय माध्यमिक विद्यालय दोहली जिला पन्ना में पदस्थ प्राथमिक शिक्षक बाघ सिंह की नियुक्ति निरस्त किए जाने के लिए जिला शिक्षा अधिकारी पन्ना को पत्र भेजा गया है। साथ ही नियुक्ति निरस्त कर अवगत कराने के निर्देश भी दिए गए हैं। बीओ सहित इन प्राचार्य की संलिप्तता जांच बैठी फर्जी अतिथि प्रमाण पत्र बनाने के मामले में प्राचार्य शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय पांडोला लोकेंद्र कुमार मीना, तत्कालीन प्रभारी प्राचार्य शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय मकावदा कला जितेंद्र बितल, प्रभारी प्राचार्य शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय मकावदा कला नंदबिहारी शर्मा तथा खंड शिक्षा अधिकारी श्योपुर एमएल गर्ग के नाम शामिल बताए गए हैं, जिन पर कलेक्टर ने विभागीय जांच बैठा दी है। 10 अगस्त को हुई थी आरक्षित पदों पर नियुक्ति। बता दें कि पूरे राज्य में प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्तियां की गई हैं, जिनमें अतिथि शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र के अंक दिए गए हैं। 10 अगस्त 2023 में अतिथि शिक्षक संवर्ग के आरक्षित पदों पर नियुक्ति प्राप्त करने वालों में ये तीनों भी शामिल थे, जिनके द्वारा फर्जी अतिथि प्रमाण पत्र लगाकर अतिथि अनुभव के तौर पर मिलने वाले अंक प्राप्त करके नियुक्ति प्राप्त की। पाँच लाख रुपए लेकर बनाए गए प्रमाण पत्र फर्जी अतिथि शिक्षक प्रमाण पत्र बनाने संबंधी खुलासे के बाद ये बताया जा रहा है कि इसमें पाँच माइनस पाँच लाख रुपए का लेन देन हुआ है। इसी का नतीजा है कि ऑनलाइन प्रमाण पत्र बनाकर देने का नियम होने और उस पर रिकॉर्ड उपलब्ध होने के बाद भी इनके फर्जी प्रमाण पत्र बन गए। अनुभव प्रमाण पत्र बनवाने की यह है प्रक्रिया। अतिथि शिक्षक का अनुभव प्रमाण पत्र बनवाना बहुत सहज नहीं है। इसके लिए शासन स्तर से एक पूरी व्यवस्था है, जिसके तहत अनुभव प्रमाण पत्र के लिए बाकायदा सूचना देकर पोर्टल खोला जाता है। इसके बाद अतिथि शिक्षक आवेदन करता है, उसके बाद उसका रिकॉर्ड ऑनलाइन मिलता है, तब संकुल प्राचार्य उस ऑनलाइन रिकॉर्ड के आधार पर अनुभव प्रमाण पत्र जारी करता है। इसके साथ ही दस्तावेज ऑनलाइन करने जैसी प्रक्रिया भी होती है, जिससे बिना अधिकृत अधिकारी और जांच के अनुभव प्रमाण पत्र बनाया जाना संभव नहीं है।
इस प्रकार की अपडेट जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ पहले सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे आल पर सेट कर दे। धन्यवाद।